Next question, question says radius of circle, the period of revolution, initial position and sense of revolution are indicated in the figure. Uh, Y projection of the radius vector of rotating particle is. तो हमें बहुत ही सिंपल सवाल है, इसको आराम से सॉल्व करना है, बहुत ही थर्टी सेकेंड में इसका आंसर आ जाएगा अगर आपके फेजर डायग्राम के कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं। मैं हमेशा क्लास में कहता हूं कि फेजर डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट टूल है, अगर आपको अच्छे से करना आता है तो इस तरह के सवाल NEET में ये सवाल एग्जाम्पल है कि ऐसे सवाल आपसे पूछे जाते हैं। थर्टी सेकेंड में इसका राइट आंसर आ जाएगा। मैं आपको फेजर डायग्राम एक बार फिर से रिवाइज करवाता हूँ, उसको यहाँ पे कैसे सॉल्व करना है इस सवाल के लिए वो करना एक बार सीखते हैं। ऑलराइट, सो सिचुएशन ये है कि ये आपका पार्टिकल ऐसे घूम रहा है, ये आपकी इनिशियल पोजीशन है t is equal to zero पे, एम्पलीट्यूड अपने को यहाँ पे प्लस थ्री मीटर दिया हुआ है और इनिशियल पोजीशन यहाँ पे है और वो इस, अ, क्लॉकवाइज, अ, डायरेक्शन में ऐसे वो यहाँ से मूव कर रहा है। नाउ उस केस में जब वो पार्टिकल मूव किया है तो आपका एम्पलीट्यूड प्लस थ्री है। टाइम पीरियड जो अपने को दिया हुआ है वो है आपका फोर सेकेंड, तो इसका टाइम पीरियड, अ, पूरा एक जगह से चल के वापस आने में उसको टाइम पीरियड जो है वो टाइम लगेगा आपका चार सेकेंड का। नाउ एक और चीज़ जो अपने को यहाँ पे, अ, इसके बेसिस पे, अ, निकाल सकते हैं वो ये है कि टाइम पीरियड अगर चार सेकेंड है तो हमें पता है आपका ओमेगा जो होएगा उसको आप लिखते हैं टू पाई बाय टी और इसकी वैल्यू हो जाएगी, ये हो गया टू पाई बाय फोर, यानी कि आपकी ओमेगा की वैल्यू हो गई पाई बाय टू और आपका एम्पलीट्यूड, अ, अ, प्लस थ्री है। नाउ इसके बेसिस पे, अ, ए आ गया और ओमेगा आ गया। सिर्फ जो अपनी इक्वेशन होती है एस एच एम की उसको हम लिखते हैं y is equal to A sine of omega t plus phi naught. So अपने को ए पता चल गया, ओमेगा पता चल गया, सिर्फ अपने को फाई नॉट पता करने की ज़रूरत है। फाई नॉट आ गया तो अपनी इक्वेशन लिखी जाएगी। नाउ, अ, ये जो आपका t is equal to zero जब आपने इसको नोटिस किया है, इसकी लोकेशन प्लस ए पे है, तो इसका मतलब ये हुआ कि y पे, अ, जब आप इस दीवार पे इसका प्रोजेक्शन देख रहे हैं तो ये वाली लोकेशन आपकी मीन पोजीशन हुई और ये वाला जो एंगल है ये आपका फाई नॉट है, ये आपकी इनिशियल लोकेशन है। इसके बेसिस पे हम ये कह सकते हैं कि आपके फाई नॉट की जो वैल्यू हो गई वो हो जाएगी पाई बाय टू। नाउ इसके बेसिस पे हम इक्वेशन हम लिख सकते हैं, तो y इज इक्वल टू आ गया थ्री साइन ऑफ ओमेगा हो गया आपका pi by two, T, omega की वैल्यू पाई बाय टू आ चुकी है plus, uh, pi by two. Now, uh, sine अपने को पता है कि sine pi by two plus theta को हम कॉस थीटा लिख सकते हैं। सो इक्वेशन आपकी हो जाएगी y is equal to three cos of pi by two t. So ये अपनी फाइनल आंसर हो गया। सो बेस्ड ऑन दिस, uh, हम कह सकते हैं कि option number A, uh, three cos, uh, pi by two t would be the right answer.